Hello everyone, this is Anuj Verma and welcome on our youtube channel VAP study point. Please like, share and subscribe our youtube channel VAP study point. Previous video में हम नाउन फिनिश कर चुके हैं और कल हमने नाउन का प्रैक्टिस सेट किया था और आज हम pronoun पढ़ेंगे। तो हमारा यह वीडियो नाउन का, सॉरी pronoun का है। This is the first video of pronoun. तो pronoun क्या होता है आपको बेसिकली पता होगा pronoun क्या होता है। तो देखते हैं हम pronoun क्या होता है। This is the definition of pronoun. तो a pronoun is a word used instead of a noun is called pronoun. यानी कि नाउन के स्थान पर या नाउन के प्लेस पर जो वर्ड यूज होते हैं उन्हें pronoun कहते हैं। ठीक है, तो क्या नाउन के स्थान पर जो वर्ड यूज होते हैं या नाउन के बजाय जो वर्ड यूज होते हैं उन्हें pronoun कहते हैं। तो ये बेसिकली आपको पता होगा, ये नाउन का रिपीटेशन रोकने के लिए प्रयोग किया जाता है सेंटेंस में। इससे सेंटेंस की सुंदरता जो है वो ब-, बनी रहती है, ना कि घट जाती है। अगर हम बार-बार नाउन लिखेंगे तो उससे सेंटेंस की सुंदरता कम हो जाती है। तो नाउन का प्रयोग हम इसलिए करते हैं कि स-, सेंटेंस की सुंदरता बनी रहे और, अ, सेंटेंस में कोई दिक्कत ना हो या प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, तो हम देखते हैं एग्जाम्पल के through. Ram is a handsome boy. ठीक है, राम एक सुंदर लड़का है। ही इज माई स्टूडेंट, वह मेरा छात्र है। तो यहाँ क्या है, Ram is a my Ram is a handsome boy लिखा हुआ है और यहाँ लिखा है ही इज माई स्टूडेंट. तो यहाँ अगर हम राम लिखते हैं तो बार बार नाउन रिपीट होता। ठीक है, क्या होता, बार बार नाउन नाउन रिपीट होता। तो नाउन से क्या होता कि राम राम बार बार आता, राम ही मतलब राम बार बार आता। तो इससे क्या होता कि सेंटेंस की जो सुंदरता है, जो ब्यूटीफुलनेस है, वो घट जाती। तो यहाँ पे इसकी जगह हम राम नाउन, ये राम नाउन है तो नाउन की जगह हम pronoun ही यूज करेंगे। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, इससे हमारे सेंटेंस भी अच्छा लगेगा और सूटेबल भी होगा। जैसे Ram is a handsome boy, he is my student. Ram एक अच्छा, सुंदर लड़का है, वह मेरा स्टूडेंट है। ठीक है, तो इससे क्या होगा, हमारे सेंटेंस की सुंदरता बरकरार रहेगी। अब आगे देखते हैं ये वाला, Sita is a beautiful girl, she lives with her husband. Sita beautiful लड़की है यानी सुंदर लड़की है, वह अपने, अ, हस्बैंड यानी पति के साथ रहती हैं। ठीक है, या रहती है। तो यहाँ क्या है, यहाँ भी एक सीता एक नाउन है, तो नाउन का रिपीटेशन रोकने के लिए सी लगाया है। ये नाउन है, ये pronoun है सी। ठीक है, pronoun. तो नाउन का रिपीटेशन रोकने के लिए बेसिकली आमतौर पर हम नाउन का रिपीटेशन रोकने के लिए ही pronoun का प्रयोग करते हैं, या नाउन के, जो नाउन के स्थान पर जो शब्द आते हैं उन्हें pronoun कहते हैं, ठीक है। जैसे Rohan is my friend, he lives in Germany. Rohan मेरा दोस्त है, वह जर्मनी में रहता है। तो यहाँ क्या हो रहा है, रोहन एक नाउन है, यहाँ पे नाउन है और यहाँ pronoun है ही, ठीक है। ही क्या है, हमारा pronoun है। तो यहाँ क्या हो रहा है, ये नाउन का रिपीटेशन रोकने के लिए ही, ही pronoun का प्रयोग किया है। तो यहाँ पर रिपीटेशन रोकने के लिए प्रयोग क्या है। और हम नाउन का प्रयोग कहाँ कर, सॉरी pronoun का प्रयोग और भी कई जगह करते हैं सेंटेंस में। जैसे कि हम कहेंगे कि वहाँ कोई जा रहा है तो समवन इज गोइंग देयर, तो क्या कहेंगे, समवन इज गोइंग देयर। तो इससे क्या पता चल रहा है हमारा रिपीटे, सॉरी हमें ये नहीं पता है कि कौन जा रहा है वहाँ पे, कौन व्यक्ति है। तो वहाँ पे हम क्या करेंगे, pronoun का प्रयोग करेंगे। अभी सेंटेंस देखते हैं, जैसे हम एक सेंटेंस है, अभी बताता हूँ मैं, सॉरी दोस्तों, ये सेंटेंस है हमारा समवन इज देयर. तो ये कहेंगे हम समवन इज देयर, वहाँ कोई है। तो क्या है इसका मतलब, वहाँ कोई जा रहा है, मतलब वहाँ कोई है। तो हमें पता थोड़ी है कौन है, यहाँ हमें नाउन के बारे में पता नहीं है, क्या है नाउन के बारे में हमें पता नहीं है, हमें इसकी नॉलेज नहीं है कि कौन जा रहा है वहाँ पे या कौन है वहाँ पे, ठीक है। तो क्या करेंगे, वहाँ भी हम pronoun का प्रयोग करते हैं। pronoun के कुछ वर्ड होते हैं, इनका प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही हम कहेंगे ऑफिस के बाहर कोई खड़ा है, तो ऑफिस के बाहर कोई जा रहा है, या समवन, या कह सकते हैं आप किसी ने मेरा पेन चुरा लिया है, तो समवन स्टोलन माई पेन, ठीक है दोस्तों, समवन स्टोलन माई पेन, किसी ने मेरा पेन चुरा लिया है। तो हमें पता थोड़ी है किसने चुराया, हमें चोर के बारे में कुछ नहीं पता है यहाँ। तो हमारा पेन चुरा लिया है, हमें चोर के बारे में कुछ नहीं पता है, हमें नाउन का नहीं पता है, स्त्रीलिंग ने चुराया मतलब मैस्कुलिन ने चुराया या फेमिनिन ने चुराया। तो हम क्या करेंगे वहाँ पे, हम यहाँ पे pronoun वर्ड का प्रयोग करके उसे डिनोट करेंगे, ठीक है। आगे हम इसे एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं। तो आइए कुछ और हमारे एग्जाम्पल हैं जिनके थ्रू हम देखते हैं कैसे रिपीटेशन और नॉन मतलब जिसे हम जानते नहीं हैं अननोन के लिए कैसे यूज होता है, ठीक है। जैसे a cow is a useful animal, it gives us milk. तो यहाँ क्या है, एक काउ की बात हो रही है, यानी गाय की बात हो रही है, मतलब गाय है एक यूजफुल एनिमल है, तो जो हमें दूध भी देती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम ये काव है, यहाँ पे काव के लिए हमने इट्स का यूज किया है। यहाँ दोबारा काव ना लिख करके, क्या <clears throat> दोबारा काव ना लिख करके हमने इट्स pronoun वर्ड का यूज किया है। इट्स ये क्या है, pronoun वर्ड है, pronoun वर्ड का यूज किया है। ये क्या हो रहा हमारा यहाँ पे नाउन का रिपीटेशन रुक रहा है। अगर बार बार हम सेंटेंस में नाउन लाते हैं तो उससे, मैंने पहले बताया, उससे सेंटेंस की सुंदरता घट जाती है। तो ये क्या है हमारा, अब यहाँ पे नाउन का रिपीटेशन रुक रहा है। यहाँ पे नाउन, अ, काउ की जगह हमने इट्स लिखा है, ठीक है, इट लिखा है। अब नेक्स्ट देखते हैं हम रिपीटेशन के लिए। Ram loves Geeta, he wants to marry her. तो यहाँ राम और गीता दो नाउन दिए हुए हैं हमें, ठीक है, और यहाँ दो ही pronoun दिए हुए हैं हमें, ही और हर। एक सब्जेक्टिव केस में है, एक ऑब्जेक्टिव केस में है, ठीक है। क्या है, एक सब्जेक्टिव केस में, एक ऑब्जेक्टिव केस में है हमारा, ठीक है। तो यहाँ पे हम <clears throat> क्या दे रखा है, Ram loves Geeta, he wants to marry her. तो राम और गीता का रिपीटेशन रोकने के लिए हमने राम के लिए, यानी ये मैस्कुलिन है राम, और हर जो है ये फेमिनिन है, सॉरी गीता जो फेमिनिन है, तो इसके लिए हमने राम के लिए ही मैस्कुलिन, अ, pronoun का प्रयोग किया है और गीता हर के लिए, मतलब गीता के लिए हर का प्रयोग किया है, ठीक है। तो यहाँ दोनों का रिपीटेशन रोकने के लिए हमने pronoun वर्ड का यूज किया है। अब नेक्स्ट देखते हैं जब अननोन पर्सन के लिए हम कैसे यूज करेंगे। यहाँ पे अननोन पर्सन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि हमें पता नहीं होता जिसका कि बाहर कौन है या कौन जा रहा है, तो उसके लिए भी हम pronoun का प्रयोग करते हैं। हमें नाउन के बारे में तो पता नहीं होता, तो हम pronoun का यूज़ करते हैं। जैसे समवन इज गोइंग देयर, यानी कि वहाँ कोई जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ क्या हो रहा है, हमें नाउन का पता नहीं है इसमें, इसमें नाउन का पता नहीं है हमें, हमने समवन लगाया, ये एक pronoun है, ठीक है। ऐसे ही नीचे दिया हुआ है someone, someone is walking in the garden, यानी कि कोई गार्डन में वॉक कर रहा है, ठीक है। तो इसका क्या है, यहाँ पे हमें नाउन का पता नहीं है कौन वॉक कर रहा है, तो नाउन का हमें अननोन पर्सन के लिए हमने pronoun का यूज किया है। आगे हम देखते हैं टाइप ऑफ pronoun, ठीक है दोस्तों। तो आइए दोस्तों, ये कुछ हमारे pronoun है। तो pronoun आपके समझ में आ गया होगा क्या होता है। जो नाउन के स्थान पर वर्ड यूज होते हैं उन्हें pronoun कहते हैं, और अननोन पर्सन के लिए भी हम pronoun वर्ड्स यूज करते हैं, ठीक है। तो अब ये देखते हैं हम हमारे कितने टाइप के pronoun होते हैं। फर्स्ट है हमारा personal pronoun. तो इस pronoun में क्या होता है, इसमें हम तीन पर्सन की बात करते हैं। कौन सा, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन की बात होती है, ठीक है। उसके बाद है सेकंड हमारा पजेसिव pronoun. तो पजेशन, ये पजेशन दर्शाता है, यानी अधिकार दर्शाता है। क्या, पजेशन या अधिकारवाचक कहते हैं इसे, ये अधिकार रिप्रेजेंट करता है। थर्ड है हमारा इंट्रोगेटिव pronoun. तो इससे क्या होता है, ये हमारा क्वेश्चन जो होते हैं हमारे क्वेश्चंस पूछने के लिए, यानी इसे पर्सन वाचक pronoun कहते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है डिस्ट्रीब्यूटिव pronoun. तो इससे क्या होता है हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव pronoun, ये हमारा डिवाइड करता है यानी बांटता है, ठीक है, बांटने के काम में आता है, एक दूसरे के, एक से अनदर से बांटता है ये, ठीक है। अब फाइव है हमारा रेसिप्रोकल pronoun, ये पारस्परिक संबंध दर्शाता है, ठीक है, क्या पारस्परिक संबंध दर्शाता है रेसिप्रोकल pronoun. एक है हमारा ये सिक्स है हमारा डेमोनेस्ट्रेटिव pronoun. तो ये क्या करता है हमारा डेमोनेस्ट्रेटिव pronoun, ये संकेतवाचक सर्वनाम होता है। संकेतवाचक यानी ये संकेत करता है किसी भी नाउन के बारे में, ठीक है। उसके बाद हमारा आता है सेवन्थ रिलेटिव pronoun. तो रिलेटिव pronoun क्या करता है, रिलेटिव ये रिलेट करता है किसी भी दो नाउन को रिलेट करने के काम आता है, ठीक है। उसके बाद एट हमारा इनडेफिनिट pronoun, ये अनिश्चित नाउन और pronoun को दर्शाता है, ठीक है। उसके बाद है नाइन्थ हमारा रिफ्लेक्सिव pronoun. तो रिफ्लेक्सिव pronoun क्या होता है, जो खुद को रिफ्लेक्ट करे, अपने आप को रिफ्लेक्ट करे, यानी स्वयं को जो रिफ्लेक्ट करे वो रिफ्लेक्टिव pronoun होता है हमारा। और लास्ट है हमारा एक्सक्लेमेटरी pronoun. कौन सा, एक्सक्लेमेटरी pronoun. तो ये क्या करता है, एक्सक्लेम। एक्सक्लेम तो जानते होंगे आप कैसे होता है, जैसे वाह, वाट अ मैच या वाट अ कैच, ये भी लिखते हैं हम, वाओ वाट अ ब्यूटीफुल। तो ये क्या होता है हमारे, ये सब वर्ड एक्सक्लेम एक्सक्लेमेटरी होते हैं। तो ये एक्सक्लेम करता है, जो अचंबा अचंभित रह जाते हैं हम, अचानक से कुछ हो जाता है सडनली, तो उसे क्या कहते हैं हम, एक्सक्लेमेटरी हो जाता है हमारा। तो ये अब हमारे pronoun के टाइप हो गए। तो अब इन्हें हम एक एक करके पढ़ेंगे। कैसे हम रेसिप्रोकल pronoun पढ़ेंगे। सबसे पहले कौन सा pronoun पढ़ेंगे हम, रेसिप्रोकल। तो रेसिप्रोकल pronoun में क्या होता है, तो रेसिप्रोकल pronoun में हमारा जो है ये तीन परसेंट, सॉरी रेसिप्रोकल नहीं, हम पढ़ेंगे personal pronoun. तो personal pronoun में क्या होता है हमारा, personal pronoun में हमारे तीन पर्सन होते हैं, जैसे अभी मैंने बताया फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन। तो अभी इन्हें हम डीपली पढ़ेंगे। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, personal pronoun की बात करेंगे। तो personal pronoun में हमें क्या पता लगता है, आप जानते ही होंगे। बेसिकली personal pronoun में हमें तीन पर्सन के बारे में पता होता है। देखिए इसकी मीनिंग से ही पता चलता है हमें, जैसे कि पर्सनल लिखा हुआ है, अगर हम इसे तोड़ें तो क्या होगा, इसमें पर्सन अलग हो जाएगा और एल अलग हो जाएगा। क्या पी ई आर पर्सन अलग हो जाएगा और एल अलग हो जाएगा। पर्सन प्लस एल बराबर बनता है personal pronoun, ठीक है, सॉरी पर्सनल, पर्सनल बनता है हमारा। तो पर्सन से इसमें तीन पर्सन की बात होती है, there are three type of person, ठीक है। तो तीन टाइप के पर्सन होते हैं इसमें। तो कौन कौन से पर्सन होते हैं वो हम ये देखते हैं, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन। ये तीन पर्सन होते हैं। जैसे अभी हमने टाइप में बता दिया था pronoun के कि कितने पर्सन है, तीन पर्सन है। कौन से, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन। तो फर्स्ट पर्सन कौन सा होता है, स्पीकर, जो बोलता है, मान लो मैं तुमसे बात कर रहा हूँ या किसी से भी बात कर रहा हूँ तो मैं फर्स्ट पर्सन हूँगा, ठीक है। और सेकंड पर्सन कौन सा होता है हमारा? सेकंड पर्सन होता है स्पोकन टू, जिससे हम बात करते हैं, जो हमारे सामने होता है, यानी हम बोल सकते हैं सामने वाला। कौन सा? सामने वाला। तो क्या होता है हमारा ये सेकंड पर्सन होता है। आपकी समझ में आ गया होगा, जिससे हम बात करते हैं वो कौन सा होता है? सेकंड पर्सन, यानी सामने वाला। और थर्ड पर्सन क्या होता है हमारा? थर्ड पर्सन होता है स्पोकन ऑफ, जिसके बारे में हम बात करते हैं। जैसे कि मैं फर्स्ट पर्सन हो गया, मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आप सेकंड पर्सन हो गए। और थर्ड पर्सन मैं किसी, यानी कि मान लो मैं शाहरुख खान के बारे में बात कर रहा हूँ तो वो क्या हो गया? थर्ड पर्सन हो गया, जिसके बारे में हम बात करते हैं। समझ में आ गया होगा आपके, यानी कि फर्स्ट पर्सन स्पीकर जो बोलता है, यानी मैं फर्स्ट पर्सन हो गया, मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आप सेकंड पर्सन हो गए। और जो तीसरा है वो थर्ड पर्सन हो गया, यानी जिसके बारे में बात कर रहा हूँ मैं वो थर्ड पर्सन हो गया, ठीक है। तो ये जो है आपकी समझ में आ गए होंगे पर्सन। अब देखते हैं पर्सन कितने होते हैं और कैसे होते हैं, मतलब कौन कौन से होते हैं और सिंगुलर प्लूरल कितने होते हैं। तो फर्स्ट पर्सन, फर्स्ट पर्सन में हमारा आई आता है सिंगुलर में। यह पास्ट में तो सिंगुलर वर्ब लेता है, पास्ट में तो आई सिंगुलर वर्ब लेता है और प्रेजेंट में इसमें प्लूरल वर्ब लगती है, ठीक है। उसके बाद सेकंड पर्सन है वी, सॉरी फर्स्ट पर्सन ये वी प्लूरल, फर्स्ट पर्सन है ये वी प्लूरल, ठीक है, ये प्लूरल वर्ब लेता है। अब सेकंड पर्सन में हमारा यू आता है, यू हमेशा प्लूरल वर्ब लेगा, हमेशा जहाँ भी यू आएगा चाहे सिंगुलर में आए चाहे प्लूरल में, ये प्लूरल वर्ब ही लेगा, ठीक है। और थर्ड पर्सन है, थर्ड पर्सन में हमारे ही शी इट आ जाते हैं सिंगुलर में, फर्स्ट पर्सन सिंगुलर में हमारे ही शी इट आ जाते हैं, ये सिंगुलर वर्ब लेते हैं हमारी, ठीक है दोस्तों। और थर्ड पर्सन में प्लूरल में हमारा दे आता है, ये हमारा प्लूरल वर्ब लेता है। तो दे हमारे बहुत सारे होंगे, मतलब दे में हम बहुत सारे आते हैं, प्लूरल वर्ब है, प्लूरल pronoun है, तो ये हमारा क्या लेगा, प्लूरल वर्ब लेगा, ठीक है। तो आपके समझ में आ गया होगा, एक बार फिर से बता देता हूँ मैं अच्छे से, आपको अच्छे से याद हो जाएगा। फर्स्ट पर्सन क्या होता है हमारा, जिसके बारे में, सॉरी, जो बात करता है, यानी कि मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो मैं क्या हो गया, फर्स्ट पर्सन हो गया। आप सुनने वाले हो, यानी स्पोकन टू, जो सुनता है, जिससे बात करते हैं वो श्रोता बोल सकते हैं, सामने वाला व्यक्ति। आप बात कर रहे हैं मेरे से, मैं आपसे बात कर रहा हूँ, मैं हो गया फर्स्ट पर्सन, आप सुन रहे हैं, आपसे बात कर रहा हूँ मैं, आप सामने वाले हो, तो आप क्या हो गए, सेकंड पर्सन। और थर्ड पर्सन में क्या जाता है, जिसके बारे में बात कर रहा हूँ मैं, मान लो मैं किसी भी टीचर के बारे में बात कर रहा हूँ, राहुल सर हैं, वे पढ़ाते हैं यूट्यूब पे, तो वे थर्ड पर्सन हो जाएंगे, ठीक है। तो आपके अच्छे से समझ में आ गया होगा पर्सन। अब हम केस ऑफ pronoun की टेबल देखेंगे। तो दोस्तों हम personal pronoun के केस देखते हैं। तो यह है केस ऑफ personal pronoun, ठीक है। तो फर्स्ट पर्सन में हम हमारा सिंगुलर है, ये इसका मैंने टेबल बनाई है, इसे टेबल के थ्रू समझते हैं हम। तो टेबल के द्वारा हम समझेंगे। नंबर लिखे हुए हैं मैंने इधर, first person, second person, third person लिखा हुआ है, आपको दिख रहा होगा।
ठीक है। तो ये first person, second person, third person. तो फर्स्ट पर्सन सिंगुलर में आई आता है हमारा नॉमिनेटिव केस। पहले आपको टेबल समझाता हूँ मैं। ये नंबर लिखे हुए हैं, ये नॉमिनेटिव या सब्जेक्टिव केस लिखे हुए हैं, या एक्यूजिटिव या ऑब्जेक्टिव केस लिखे हुए हैं, और यहाँ पॉजेसिव केस में हमारे पॉजेसिव एडजेक्टिव और पॉजेसिव pronoun लिखे हुए हैं, ठीक है। क्या है ये? पॉजेसिव एडजेक्टिव है, पॉजेसिव pronoun है। तो अब इन्हें समझते हैं हम कैसे। फर्स्ट पर्सन सिंगुलर, सिंगुलर में हमारा नॉमिनेटिव केस में यानी कि सब्जेक्टिव केस में आई आता है और ऑब्जेक्टिव यानी एक्यूजिटिव केस में मी आता है। आई का ऑब्जेक्ट मी होगा, ठीक है, फर्स्ट पर्सन में सिंगुलर। और, अ, सेकंड में क्या होगा, पॉजेसिव, अ, केस में पॉजेसिव एडजेक्टिव माई होगा और पॉजेसिव pronoun माई होगा। आई का पॉजेसिव pronoun माई हो, माइन होगा, ठीक है। अब प्लूरल नंबर देखते हैं हम, ठीक है। फर्स्ट पर्सन में प्लूरल वी होता है हमारा सब्जेक्टिव केस, ऑब्जेक्टिव केस होता है अस, और ये हमारा पॉजेसिव एडजेक्टिव होता है अर, और पॉजेसिव pronoun होता है अर्स। इसे हम अवर भी बोल सकते हैं, कुछ बंदे, अ, कुछ लोग अर, अवर भी बोलते हैं इसे, लेकिन अर्स होता है इसका प्रोनाउंसिएशन, ठीक है। अर, अर कहते हैं ना हम इसे। सेकंड पर्सन में हमारा कौन सा आएगा सिंगुलर में, यू आएगा सब्जेक्टिव केस, क्या यू आएगा हमारा सब्जेक्टिव केस, और एक्यूजिटिव यानी ऑब्जेक्टिव केस आएगा, इसमें ऑब्जेक्टिव केस भी यू ही रहेगा, ठीक है। इसका पॉजेसिव एडजेक्टिव योर हो जाएगा, ये पॉजेसिव एडजेक्टिव योर और पॉजेसिव pronoun योर्स हो जाएगा, ठीक है। क्या पॉजेसिव pronoun योर्स हो जाएगा, योर्स। प्लूरल में भी सेम ही रहेगा ये यू का, तो सेकंड पर्सन प्लूरल में भी सेम रहेगा यू। सब्जेक्टिव केस यू का यू रहेगा, ऑब्जेक्टिव केस यू का यू रहेगा, और पॉजेसिव एडजेक्टिव भी योर होगा और पॉजेसिव pronoun योर्स हो जाएगा, यानी कि ये सिंगुलर प्लूरल दोनों में सेम यूज होता है हमारा। उसके बाद थर्ड पर्सन की बात करते हैं, तो थर्ड पर्सन में क्या होगा हमारा, थर्ड पर्सन में हमारे ही सी इट आ जाते हैं, ठीक है, सिंगुलर में। थर्ड पर्सन सिंगुलर में ही सी इट आ जाते हैं हमारे सब्जेक्टिव केस में, और इनका ऑब्जेक्टिव केस क्या होगा, हिम, हर और इट, यानी ही का हिम हो जाएगा, सी का हर हो जाएगा, इट का इट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद पॉजेसिव एडजेक्टिव क्या हो जाएगा, ही का हिज हो जाएगा और हर का हर हर ही रहेगा, ठीक है, हर का हर ही रहेगा और इट का इट्स हो जाएगा। कौन सा, पॉजेसिव एडजेक्टिव। उसके बाद पॉजेसिव pronoun देखेंगे हम थर्ड पर्सन सिंगुलर के। तो थर्ड पर्सन सिंगुलर के पॉजेसिव एडजेक्टिव क्या हो जाएंगे हमारे, ही का हिज हो जाएगा हमारा possessive, sorry possessive pronoun, he का हिज हो जाएगा और सी का हर हो जाएगा, हर सॉरी हर्ष हो जाएगा, और इट का पॉजेसिव pronoun नहीं बनता है हमारा, इट का पॉजेसिव pronoun नहीं होगा, ठीक है।
और थर्ड पर्सन हम प्लूरल की बात करें तो सब्जेक्टिव केस दे होगा हमारा। सब्जेक्टिव केस क्या होगा, दे। दे का जो हमारा एक्यूसिटिव या ऑब्जेक्टिव केस जो है दैम हो जाएगा, और जो हमारा पॉजेसिव एडजेक्टिव है वो देयर हो जाएगा। पॉजेसिव एडजेक्टिव दे का देयर हो जाएगा और पॉजेसिव pronoun जो है इसका देयर्स हो जाएगा। आशा करता हूँ आपकी ये टेबल पूरी समझ में आ गई होगी। और एक बार फिर से आप इसे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अच्छे से। अगर आपकी ये फिर भी समझ में ना आए तो हमें इस वीडियो के कमेंट में क-, कमेंट करके बता सकते हैं कि क्या समझ नहीं आया। तो मैं हमारा इंस्टाग्राम चैनल का लिंक भी हमारी वीडियो के नि-, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, तो वहाँ जाकर भी आप इंस्टाग्राम पे हमें कमेंट करके या मैसेज करके बता सकते हैं इंस्टाग्राम चैनल पर। वो पर्सनली सॉल्यूशन के लिए बनाया हुआ है, ठीक है। और हमारा एक अदर च-, अ, जो है इंस्टाग्राम चैनल भी है vap study point के नाम से। तो मैं बता रहा हूँ आपको, यहाँ पे लिख देता हूँ वैप, जो हमारे चैनल का नाम है लिखा हुआ है vap study point के नाम से। तो इसी नाम से एक हमारा पर्सनल चैनल भी है, उस पर हम जो पढ़-, स्टडी का मटेरियल डालते रहते हैं। उसमें जीएस, मैथ और इंग्लिश के भी क्विज वगैरह सॉल्व कराते हैं हम, क्विज भी होती हैं और जो हमारे बोलते हैं आप क्वेश्चन भी डालते हैं, तो उसमें हम हिस्ट्री का भी डालते हैं। तो आप उस पर हमारे जाकर विजिट कर सकते हैं, वहाँ पे हम आप स्टडी मटे-, स्टडी मटेरियल कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। हाँ तो दोस्तों, अगर किसी भी सेंटेंस में क्या होता है, किसी भी सेंटेंस में वर्ब के पहले अगर pronoun का प्रयोग होता है, क्या किसी भी सेंटेंस में अगर वर्ब के पहले pronoun का प्रयोग होता है तो वो सब्जेक्टिव या बोल सकते हो आप नॉमिनेटिव केस में होता है। जैसे कि ये लिखे हुए हैं, एग्जांपल देख सकते हैं आप। ये क्या है, आई टीच हिम, तो ये टीच जो है यहाँ पे, ये क्या है, ये हमारी वर्ब है और वर्ब से पहले क्या हो रहा है, हमारा pronoun लिखा हुआ है आई, तो pronoun लिखा हुआ है, सिंगुलर pronoun है ये। तो इसमें क्या होगा, ये सब हमारा सब्जेक्टिव केस में लिखा हुआ है आई, ठीक है। तो वर्ब से पहले अगर pronoun का प्रयोग हो रहा है तो वो क्या होगा, सब्जेक्टिव केस में होगा। अगर और अगर वर्ब के बाद हमारा pronoun का प्रयोग हो तो वो क्या होगा, वो हमारा ऑब्जेक्टिव केस में हो जाएगा। जैसे कि हिम लिखा हुआ है, ये क्या है, ही का ऑब्जेक्टिव केस है, हिम। थर्ड पर्सन ही है और फर्स्ट पर्सन आई है, तो क्या लिखा हुआ है, ही का ऑब्जेक्टिव केस लिखा हुआ है हमारा, थर्ड पर्सन ही का ऑब्जेक्टिव केस। समझ गए होंगे आप क्या, अगर, अ, किसी भी सेंटेंस में वर्ब से पहले, वर्ब से पहले pronoun का प्रयोग हो तो वो नॉमिनेटिव या सब्जेक्टिव केस में होता है, नॉमिनेटिव या सब्जेक्टिव केस में प्रयोग होता है। और वर्ब के बाद, वर्ब के बाद अगर pronoun का प्रयोग हो तो वो क्या होता है, वो होता है आपका ऑब्जेक्टिव केस में, ऑब्जेक्टिव या एक्यूसिटिव केस, ठीक है।
तो नेक्स्ट हमारा एग्जाम्पल है he is taught by me, वह मेरे द्वारा पढ़ाया गया, ये इसका पैसिव वॉइस है। तो ऐसे ही यहाँ देख लो, इसमें क्या है, हमारी टॉट जो है मेन वर्ब है, तो मेन वर्ब के बाद में पहले जो pronoun का प्रयोग हो रहा है वो सब्जेक्टिव केस में हो रहा है, pronoun के बाद में जो प्रयोग हो रहा है वो ऑब्जेक्टिव या एक्यूसिटिव केस में हो रहा है, ठीक है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ देखो, he went to Jaipur last month, वह पिछले महीने जयपुर गया था। तो इसमें देख सकते हैं आप वेंट टू क्या है हमारी, ये वर्ब है, तो वेंट टू हमारी वर्ब है, तो वर्ब के पहले क्या हो रहा है हमारा pronoun का प्रयोग हो रहा है, तो ये हमारा सब्जेक्टिव केस में प्रयोग हो रहा है, ठीक है, थर्ड पर्सन ही है, ये सब्जेक्टिव केस में है, या थर्ड पर्सन ही जो वर्ब के बाद हो रहा था हिम, तो ये क्या है, ये ऑब्जेक्टिव केस में है, सब्जेक्टिव केस में है, ये वर्ब के बाद है, ये वर्ब से पहले है, ठीक है। उसके बाद क्या है हमारा, अब वर्ब के बाद देख सकते हैं आप, ठीक है, वर्ब के बाद ऑब्जेक्टिव, ये ऑब्जेक्ट है जयपुर हमारा, नहीं जयपुर ऑब्जेक्टिव नहीं है इसमें, बस केवल यही है सब्जेक्टिव केस, ठीक है। तो आप यहाँ देख सकते हैं came here by train, they came here by train, तो केम क्या है यहाँ पे, केम एक वर्ब है हमारी, केम वर्ब है, तो वर्ब से पहले कौन सा केस इस्तेमाल करते हैं हम, सब्जेक्टिव, सब, सब्जेक्टिव या बोल सकते हैं आप नॉमिनेटिव। तो नॉमिनेटिव केस में दे इस्तेमाल हो रहा है, third person plural noun third person they इस्तेमाल हो रहा है हमारा वर्ब से पहले, ठीक है, सब्जेक्टिव केस में। उसके बाद शी हेट्स मी, तो यहाँ क्या है, इसमें हेट जो है, हेट हमारी वर्ब है, तो हेट्स हमारी वर्ब दे रखी है, तो वर्ब से पहले हमारा सब्जेक्टिव केस इस्तेमाल हो रहा सी, जो कि थर्ड पर्सन है सी, ठीक है। उसके बाद थर्ड पर्सन सिंगुलर है ये। उसके बाद हमारा वर्ब के बाद देखते हैं हम, वर्ब के बाद हमारा मी इस्तेमाल हो रहा है, तो मी क्या है, ऑब्जेक्टिव केस है एक हमारा, तो मी फर्स्ट पर्सन का ऑब्जेक्टिव केस है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं यू एडमायर हिम, तो यहाँ पे एडमायर हमारी वर्ब है एक, ठीक है। उसके पहले जो हमारा यू इस्तेमाल हो रहा है वो सब्जेक्टिव केस में है, और जो उसके बाद हिम इस्तेमाल हो रहा है वो ऑब्जेक्टिव केस में है, यानी वर्ब के पहले सब्जेक्टिव केस और वर्ब के बाद ऑब्जेक्टिव केस। तो ये आपके अच्छे से समझ में आ गया होगा कि सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव केस का प्रयोग कहाँ करते हैं। तो वर्ब अगर किसी भी सेंटेंस में वर्ब दी हो, वर्ब से पहले हमारा जो pronoun हो वो सब्जेक्टिव केस में इस्तेमाल होगा, और वर्ब के बाद जो pronoun इस्तेमाल होगा वो ऑब्जेक्टिव केस में होगा। ये आपको रूल अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब आगे देखते हैं हम कुछ ऐसे ही रूल।
तो आइए दोस्तों कुछ और रूल्स हैं उन्हें देखते हैं। जैसे कि एक आपने रूल पढ़ा होगा टू थ्री वन और वन टू थ्री। कौन सा? टू थ्री वन और वन टू थ्री का रूल आपने पढ़ा होगा। ये बहुत ही नॉर्मल रूल है और बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है। कौन सा है? बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। तो इससे क्वेश्चन बनते हैं ज़्यादातर एग्जाम्स में, आप देख सकते हैं। ये आपकी आसानी से समझ में भी आ जाएगा, इजीली समझ में आ जाएगा, ठीक है। जैसे टू थ्री वन का रूल कहाँ इस्तेमाल करते हैं हम, तो टू थ्री वन का यूज जो है हम पॉजिटिव सेंटेंस में करते हैं जिसमें कोई अच्छी बात की गई हो, ठीक है। यानी जिसमें नेगेटिविटी ना हो, अच्छी बात की गई हो, तो वहाँ हम और सारे नाउन, मतलब ये तीन noun first person, second person और थर्ड पर्सन तीनों दिए हुए हों, ठीक है, और उसमें पॉजिटिव बात की गई हो तो रूल टू थ्री वन लगाते हैं वहाँ पे। यानी पॉजिटिव बात में टू थ्री वन, यानी पहले सेकंड पर्सन लिखते हैं, फिर थर्ड पर्सन और फिर फर्स्ट पर्सन, ठीक है। क्या करते हैं, अगर पॉजिटिविटी हो सेंटेंस में और पहले हम फर्स्ट पर्सन लिखते हैं, फिर नहीं टू थ्री वन, पहले सेकंड पर्सन लिखते हैं सेकंड, और फिर हम लिखते हैं थर्ड पर्सन और फिर फर्स्ट पर्सन, ठीक है दोस्तों। ये समझ में आ गया होगा आपके। अगर सेंटेंस में, एक बार और बता रहा हूँ मैं, अगर सेंटेंस में जो है पॉजिटिव बात की गई हो और तीनों हमारे pronoun दिए हों, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन के, तो हम रूल टू थ्री वन लगाते हैं। तो क्या लगाते हैं, टू थ्री वन, पहले सेकंड पर्सन लिखते हैं, फिर थर्ड पर्सन, फिर फर्स्ट पर्सन, ठीक है। तो ये सेंटेंस के थ्रू देखते हैं। He and I are friend, तो यहाँ पे ये दो पर्सन दिए हुए हैं, थर्ड और फर्स्ट, तो यहाँ टू पर्सन, सेकंड पर्सन नहीं दिया हुआ है, ठीक है। क्या सेकंड पर्सन नहीं दिया, दिया, दिया हुआ है, तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, टू, ये टू थ्री वाला रूल लगा देंगे। तो टू थ्री वाला, तो यहाँ सेकंड पर्सन नहीं है तो थ्री आ जाएगा पहले, फिर उसके बाद फर्स्ट पर्सन आ जाएगा। यहाँ पॉजिटिव बात है तो फ्रेंड होना एक अच्छी बात ही तो है, यहाँ पॉजिटिव बात हो रही है, ठीक है। इसमें क्या हो रहा है, पॉजिटिव बात हो रही है हमारी ये, क्योंकि फ्रेंड होना अच्छी बात ही है, कोई बुरी बात तो है नहीं, नेगेटिव बात नहीं है। तो यहाँ हम रूल कौन सा इस्तेमाल करेंगे, टू थ्री वन वाला, ठीक है। अब आगे नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। You she and I can manage this situation. तो सिचुएशन को मैनेज करना भी एक अच्छी बात है कि हम, हमारे पास कोई सी भी सिचुएशन आ रही है तो एक अच्छी बात ही है, नेगेटिव बात नहीं है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, रूल टू थ्री वन लगाएंगे यहाँ, तो पहले सेकंड पर्सन, फिर थर्ड पर्सन और फिर फर्स्ट पर्सन, तो यहाँ बेसिकली लगा हुआ है, ठीक है। तो ये सेंटेंस करेक्ट है। तो ऐसे ही हम नेक्स्ट देखेंगे, you and I want to help the poor. तो पुअर की हेल्प करना कोई बुरी बात थोड़ी है, पुअर की हेल्प करना तो अच्छी बात है, गरीबों की हेल्प करते हैं तो अच्छी बात होती है। तो हम कौन सा रूल लगाएंगे, रूल लगाएंगे टू थ्री वन वाला, ये टू थ्री वन। तो पहले सेकंड पर्सन, फिर सॉरी पहले सेकंड, थर्ड और, अ, फर्स्ट पर्सन। तो यहाँ पे इसमें क्या नहीं दिया हुआ है, इसमें थर्ड पर्सन नहीं दिया हुआ है, तो सेकंड पर्सन दिया हुआ है इसमें और फिर फर्स्ट पर्सन। तो ये देख लेना आप, अगर सेकंड पर्सन भी नहीं हो, मतलब कोई सा मिस हो, तो इस तरीके से यूज करेंगे हम सीक्वेंस में। अगर थर्ड पर्सन नहीं दिया हुआ, थर्ड पर्सन को छोड़ के सेकंड पहले और फर्स्ट बाद में लिखेंगे, ठीक है। अगर सेकंड पर्सन नहीं दिया हुआ है तो सेकंड पर्सन नहीं दिया हुआ है तो थर्ड पहले थर्ड पर्सन लिखेंगे हम, जैसे यहाँ लिखा हमने थर्ड पर्सन और फिर फर्स्ट पर्सन लिखेंगे। इसी तरीके से अगर फर्स्ट पर्सन नहीं दिया हुआ है तो पहले सेकंड पर्सन लिखेंगे, फिर यहाँ थर्ड पर्सन लिख देंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये आपके समझ में आ गया होगा। अब नेगेटिव के लिए देखते हैं, अगर वाक्य में या सेंटेंस में नेगेटिव बात दी हो तो उसे कैसे लिखेंगे हम। अगर सेंटेंस में हमारे नेगेटिव बात है तो उसका रूल है ये वन टू थ्री, तो वन टू थ्री के रूल से लिखेंगे, यानी कि पहले फर्स्ट पर्सन, इसमें पहले फर्स्ट पर्सन लिखेंगे यहाँ टू वन टू थ्री वाले में फर्स्ट पर्सन, फिर सेकंड पर्सन और फिर थर्ड पर्सन। तो ये वाला रूल हम नेगेटिव बात के लिए लगाएंगे अगर वाक्य में कोई या सेंटेंस में कोई नेगेटिव बात है। तो जैसे I, you and he have made a blunder, blunder miss होता है बड़ी मिस्टेक करना, ठीक है। तो इसमें बड़ी मिस्टेक होना एक गलत बात या नेगेटिव बात है, तो ये नेगेटिव, नेगेटिव के लिए हम क्या करेंगे, वन टू थ्री का रूल लगाएंगे। कौन सा, वन टू थ्री। तो पहले फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन, फिर थर्ड पर्सन। तो जैसे इसमें लगा हुआ है, आई कौन सा पर्सन होता है, फर्स्ट पर्सन, यू कौन सा पर्सन होता है, second person, I first person, you second person और ही होता है हमारा थर्ड पर्सन। तो ये हमारा वन टू थ्री के हिसाब से लगे हुए हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ एक नेगेटिव बात के लिए वन टू थ्री लगाएंगे। ऐसी नेक्स्ट एग्जांपल है हमारा, I and you have committed a crime. अब क्राइम करना, जो क्राइम करते हैं, हमारा क्राइम करना क्या होता है, क्राइम करना एक नेगेटिव बात है। तो नेगेटिव के लिए हमने अभी देखा कौन सा रूल लगाया इस सेंटेंस में, वन टू थ्री का, तो वन टू थ्री ही यहाँ भी लगेगा हमारा। तो आई क्या हमारा फर्स्ट पर्सन है और यू क्या है हमारा सेकंड पर्सन है और जी हमारा यू सेकंड पर्सन होगा, थर्ड पर्सन इसमें दिया हुआ नहीं है, ठीक है। तो हम इस तरीके से इन्हें अरेंज करेंगे वन टू थ्री के क्रम में। अब थ्री पर्सन है नहीं, थर्ड पर्सन है नहीं, तो थर्ड छोड़ के हम आगे बढ़ जाएंगे जो सेंटेंस में दिया हुआ है। अब देखते हैं अगर सेंटेंस में सारे pronoun दिए हुए हों, यानी फर्स्ट, सेकंड और थर्ड pronoun, ये तीनों pronoun दिए हुए हों और उसमें सारे प्लूरल में हों, तो प्लूरल में होते हैं तो उसमें नेगेटिव या पॉजिटिव बात नहीं देखते हम। क्या दोस्तों, अगर सारे pronoun, अब समझ लीजिए आप, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन, ये तीनों एक साथ दिए हुए हो प्लूरल फॉर्म में, इनकी सिंगुलर फॉर्म नहीं होकर प्लूरल फॉर्म में हो सेंटेंस में, तो वहाँ क्या करते हैं हम, इन्हें बेसिकली वन टू थ्री के अकॉर्डिंग लगा देते हैं, ठीक है, अरेंज कर देते हैं हम। तो वन टू थ्री कैसे, वी, वी हमारा इसका ऑब्जेक्टिव प्लूरल है, ठीक है, नहीं आई का प्लूरल फॉर्म है, तो वी हमारा प्लूरल फॉर्म हो जाएगा, यानी सब्जेक्टिव का इसका प्लूरल फॉर्म है ये। तो हम इसमें क्या करेंगे, फर्स्ट पर्सन है हमारा, ये सेकंड पर्सन है और थर्ड पर्सन दे हो जाएगा। तो इसमें क्या हो रहा, ये प्लूरल फॉर्म में दिए हुए हैं, तो वन टू थ्री के अकॉर्डिंग लगा देंगे, इनमें नेगेटिव और पॉजिटिव की बात नहीं देखेंगे। आर लिविंग इन मुंबई, ठीक है, we you and they are living in Mumbai.
ठीक है, हम मुंबई में रह रहे हैं। तो उसके बाद है seventh, we you and they, we you and they should now get down to work. तो इसमें क्या दिखा रखा है, इसमें भी हमारा वन टू थ्री के क्रम में ही लगे हुए हैं ये, क्योंकि वन टू थ्री का ही सीक्वेंस चलेगा यहाँ, क्योंकि ये प्लूरल में दिए हुए हैं सारे, प्लूरल फॉर्म में pronoun है सारे। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और जो आपको समझ में ना आया, अभी मैंने आपको चैनल बताया था vap study point के नाम से, हमारा यूट्यूब सॉरी जो उस पर इंस्टाग्राम पर चैनल बना हुआ है, तो वहाँ इंस्टाग्राम नहीं टेलीग्राम, सॉरी टेलीग्राम पर हमारा चैनल है vap study point, ये लिखा हुआ है ना ऊपर हमारे चैनल का नाम, तो आप वहाँ पर कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। तो देखिए लास्ट रूल हम देख लेते हैं आज का। तो क्या है ऑब्जेक्टिव केस हम कहाँ पे यूज़ करते हैं, ये पहले भी बता चुका हूँ, पर एक बार और बता रहा हूँ फिर से अच्छे से आपके याद हो जाएगा। तो ऑब्जेक्टिव केस हम बेसिकली किसके वर्ब के, किसके वर्ब के या फिर प्रीपोजिशन के, वर्ब और प्रीपोजिशन के बाद में, प्रीपोजिशन के बाद में, यानी आफ्टर वर्ब और प्रीपोजिशन के बाद यूज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ देखते हैं हम लेट मी गो। तो लेट क्या है हमारा, लेट एक वर्ब है, तो वर्ब मानी जाती है हमारी, वर्ब है ये लेट। तो यहाँ मी है, मी का ऑब्जेक्टिव केस हो रहा है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव केस में यूज होगा, ना कि यहाँ पे आई आएगा, तो आई नहीं आएगा यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। अब नेक्स्ट देखते हैं she said to me, she said to me. तो टू क्या है हमारा, टू एक प्रीपोजिशन है हमारी, ठीक है, क्या है प्रीपोजिशन। तो प्रीपोजिशन के बाद मी इस्तेमाल हो रहा है, तो हमारा फर्स्ट पर्सन आई का ऑब्जेक्टिव केस है मी, तो मी ही इस्तेमाल होगा यहाँ पे, ये ऑब्जेक्टिव केस में होगा, ठीक है। तो किसके बाद मैंने बताया वर्ब और प्रीपोजिशन के बाद में हम क्या करते हैं, ऑब्जेक्टिव केस का प्रयोग करते हैं। तो she told us a story, she told us a story. तो इसमें क्या है, टोल्ड, टोल्ड एक वर्ब है, तो वर्ब के बाद क्या आ रहा हमारा, अस आ रहा, तो ये वी का यानी फर्स्ट पर्सन वी का प्लूरल का ऑब्जेक्टिव केस है, ठीक है, यानी वी का ऑब्जेक्टिव केस अस होगा, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं ही डिपेंड्स ऑन मी। तो ऑन क्या है हमारा, ऑन यहाँ पे एक हमारी प्रीपोजिशन है, क्या है प्रीपोजिशन। तो प्रीपोजिशन हमारी प्रीपोजिशन के साथ बाद में हम क्या कैसे यूज करते हैं, तो हम pronoun को ऑब्जेक्टिव केस में यूज करते हैं, किसमें, ऑब्जेक्टिव केस में यूज करते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं हम फिफ्थ हमारा, she was laughing at you and him. तो यहाँ लाफिंग आ रहा है, लाफिंग हमारा क्या है, सॉरी लाफिंग के बाद एट है, तो एट क्या है हमारा, एक प्रीपोजिशन है, एट क्या है प्रीपोजिशन है। तो प्रीपोजिशन के बाद में हम जो pronoun यूज करेंगे वो ऑब्जेक्टिव केस में करेंगे, जैसे यू एंड हिम लिखा हुआ है ये ऑब्जेक्टिव केस, तो ऑब्जेक्टिव केस में करेंगे। आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा रेसि सॉरी personal pronoun. तो कल हम नेक्स्ट pronoun पढ़ेंगे, ठीक है दोस्तों। और एक बार और बताता हूँ सब्जेक्टिव केस कहाँ यूज करते हैं। सब्जेक्टिव केस हमने बताया था अभी किससे, वर्ब से पहले करते हैं, इधर आता है, वर्ब से पहले आता है हमारा सब्जेक्टिव केस। जैसे देख सकते हैं आप यहाँ पे लिखा हुआ है ही डिपेंड्स ऑन मी, तो डिपेंड्स क्या है हमारा वर्ब है, तो वर्ब से पहले क्या हो रहा, सब्जेक्टिव केस लिखा हुआ है हमारा। ठीक है दोस्तों, तो ये पहले भी बता चुका हूँ एक स्लाइड में मैं इसे बिल्कुल बेसिकली कि ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव केस को कैसे यूज करते हैं। दोस्तों आज हमने personal pronoun फिनिश किया है, कल हम आगे नेक्स्ट pronoun पढ़ेंगे। और हमारे चैनल को आप लाइक करें, शेयर करें और हमें सपोर्ट करें दोस्तों। और हमारा TELEGRAM CHANNEL है, जैसे मैंने दो बार पहले ही बता दिया वीडियो में, उसे ज्वाइन करें और उस पर अच्छे अच्छे क्वेश्चन डालते हैं हम, उसे सब्सक्राइब करें। ओके दोस्तों।